जय मादादी, हारी कृष्णा, कैसे हो आप सब, मा, भगपती, आप सब का कल्यान करें, आप सब की सभी मनो कामनाओं को पून करें तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले एक बात, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं, तो आपको पता होगा, कि आज हम किस टॉपिक पर बात करने वाली हैं, तो चलि हम आपको विक्रह दिखा रहे हैं, सारे इंफोर्मेशन आज हम इस वीडियो के मात्यम से आप तक पहुंचाने वाले हैं, तो मा भगवती सेंगे के उपर सबार हैं, चिंकी तस पुझाए हैं, माता ने एक हात में त्रेशोल, शंक, चक्र, गदा, दो मर्ब, सब कुछ धार अंकर रखा है, माता आशिरवाती रही है, और विक्रह के उपर फुल पेन किया गया है, भक्त की रिक्वार्मेंट थी, भाईया बहुत टाइम से सोच रहे थे, उनके घर ऐसा कोई विक्रह पहुंचे, जो मा की सेवा कर पाए वो, उनके पास अल्रेडी मा भगवती का विक विक्रह बनवाया है, जिनकी हाइड 18 इंचेस है, फुली पेंटेड है, आप देख सकते हैं कितना जाधा सुन्दर हम लोगों ने नाचुरल कलर के साथ, शेट के साथ, यहाँ पेंट भी कई तरह से किये जाते हैं, क्वालटी होती है, एक होता है ब्रशे पेंट किया जाता है, तो यहाँ पे विक्रह को हम एर ब्रश के साथ पेंट करते हैं, तब ही इस तरह का शेट पेंट आता है, जिसे हम स्पेशल पेंट भी भूलते हैं, इसलिए अगर आप पेंटिंग करवाना चाते हैं विक्रह के उपर, तो इस पेंट डर्वाएं, जो कि पर्वनेंट होत इस पात का आप जरूर ध्यान रखें, माता के आख के तीसरा नेत्र बनाया है, मा की तस फुझाए है, बिल्कुल मा चंड़ी का रूप बनाया गया है, जिस तरह से सब्द सती की पुस्तक में मा का विवर्ण बताया गया है, माता की तस फुझाए है, मा सिंग पे सभार है, उस तरह से मा चंड़ी का रूप हमने बनाया है, भक्त की रिक्वाइर्मेंट थी, भक्त की इच्छा थी, उस हिसाब से बनाया गया है, हरे कृष्णा